You identify me का क्या मतलब होता है और आप इसका क्या जवाब दे सकते हैं, ये आज के इस वीडियो में सीख लेते हैं। You identify me का दो तरीके से इस्तेमाल किया जा सकता है। एक तो ये कहने के लिए कि मुझे पहचानिए या तुम मुझे पहचानने की कोशिश करो या आप मुझे पहचानिए कि मैं कौन हूँ। इसके अलावा अगर इसके आगे क्वेश्चन मार्क लगा हुआ है तो इसका मतलब ये भी हो सकता है कि क्या तुम मुझे पहचानते हो या क्या आप मुझे पहचानते हैं। तो अगर इसके आगे क्वेश्चन मार्क नहीं लगा हुआ है तो आप इसके जवाब में कह सकते हैं यू आर और उसके बाद उस व्यक्ति का नाम लिख सकते हैं कि आप ये ये व्यक्ति हैं, फला फला व्यक्ति हैं। या फिर आप कह सकते हैं yes I recognise you now, यानी कि हाँ अब मैंने तुम्हें पहचान लिया। या आप कह सकते हैं oh it's you, I didn't recognise you at first, यानी कि अच्छा ये तुम हो, मैंने तुम्हें पहले पहचाना नहीं था या आपको पहले पहचाना नहीं था। या फिर आप कह सकते हैं आई डू नाउ, यानी कि हाँ अब मैं पहचानता हूँ, it's great to see you, यानी कि आपसे मिलकर खुशी हुई। या फिर आप कह सकते हैं I didn't at first but now I remember you, यानी कि मैंने पहले आपको नहीं पहचाना था पर अब मैं पहचान गया हूँ या अब आप मुझे याद हैं। तो इस तरीके से आप इसका रिप्लाई कर सकते हैं, जवाब दे सकते हैं।
अब आप ऐसे ही किसी भी वर्ड का मतलब हिंदी और इंग्लिश में यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं, आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी जिसमें आप बिना किसी फालतू बकवास के सीधा उस वर्ड का मतलब समझ पाएंगे। तो ऐसी ही वीडियोस को देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।